हेलो डियर स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का SHUBHAM CLASSES के इस नए वीडियो में। मैं संजीव सर। स्टूडेंट, अगर आप बोर्ड एग्जाम 2021 की परीक्षा में शामिल होने जा रहे हैं तो ये वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं कुछ ऐसे प्रश्नों की बात करने वाला हूँ जिसे आपको हर हाल में तैयार ही करना है। तो चलिए स्टूडेंट, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले जितने बच्चे वीडियो को लाइव देख रहे हैं सभी लोग वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों में भी अधिक से अधिक शेयर कर दिए, क्योंकि आज का ये सेशन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि पूरे बुक से चैप्टर नंबर वन से लेकर चैप्टर नंबर फोर्टीन तक सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, यानी चाहे वो आपके लांग में हो और या फिर लघु उत्तरीय। तो यानी आज की इस वीडियो में आपके दो टाइप के क्वेश्चन को मैं बताऊंगा, तीन अंक वाले और पाँच अंक वाले, ठीक है। तो इन दोनों तीन अंक वाले और पाँच अंक वाले क्वेश्चन डिस्कस किए जाएंगे। तो क्वेश्चन जो है आप ध्यान से देखिए, इन प्रश्नों को आपको अच्छे से तैयार करना, या आप कॉपी पेन लेके इन प्रश्नों को हमारे साथ नोट करते चलिए। चलिए सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं चैप्टर नंबर वन से। तो चैप्टर नंबर वन से अगर हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की बात करें तो चैप्टर नंबर वन से सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका बन सकता है तीन नंबर के लिए कूलाम का नियम, ठीक है, वैद्युत बल संबंधी कूलाम का नियम। ये तीन नंबर के लिए आपका जो है क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बन सकता है तीन नंबर के लिए। और यहीं से अगर आपसे पांच नंबर के लिए पूछा जा सकता है तो अक्षीय व निरक्षीय स्थिति में, अक्षीय व निरक्षीय स्थिति में स्थिति में वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता, ठीक है। ये क्वेश्चन आपसे पांच नंबर में पूछा जा सकता है। दूसरा पांच नंबर में इस क्वेश्चन, इस चैप्टर से क्वेश्चन बन सकता है गॉस के नियम और उसके अनुप्रयोग। और अनुप्रयोग में देखिए दो ही अनुप्रयोग मैंने आपको करवाया है, तो दोनों अनुप्रयोग आप तैयार कर लीजिए, गॉस के नियम और उसके अनुप्रयोग। कोई ना कोई अनुप्रयोग आपके बोर्ड एग्जाम में जरूर टपकने वाला, जो सात सेट बनेगा उस सातों सेट में से गारंटी है किसी ना किसी सेट में जरूर जो है गॉस का नियम या उसका अनुप्रयोग टपकेगा ही टपकेगा। ये लिख लो, गॉस का नियम व उसके अनुप्रयोग। नेक्स्ट है फोर क्वेश्चन चैप्टर नंबर टू से, स्थिर वैद्युत विभव तथा धारिता से। तो स्थिर वैद्युत विभव तथा धारिता से सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो हमको लग रहा वो है समांतर प्लेट संधारित्र
दोस्तों, जैसा आप सभी का एग्जाम आपके नज़दीक है तो Unacademy आपके लिए लेकर आए हैं Unacademy आस्क का डाउट, जिसमें आप अपने सभी विषयों के डाउट बिल्कुल कभी भी कहीं भी पूछ सकते हो। आपको प्ले स्टोर से Unacademy ऐप को डाउनलोड करना है। जैसे ही ऐप को आप डाउनलोड करोगे वहां पर आपको जाना है आस्क का डाउट वाले सेक्शन पर, ठीक है। जैसे ही आस्क का डाउट वाले सेक्शन पर आप जाओगे तो आपको जिस भी सब्जेक्ट में प्रॉब्लम आ रहा है उस सब्जेक्ट का आपको क्वेश्चन अपने गैलरी में सेव कर लेना है और आपको सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। जैसे ही आप क्वेश्चन को सेलेक्ट कर लोगे फिर आपको एक इंपॉर्टेंट काम करना है कि क्वेश्चन को अच्छे से क्रॉप कर लेना है जो क्वेश्चन आप पूछ रहे हो, ठीक है। फिर आपको क्रॉप कर कर आपको सेंड कर देना है। जैसे ही आप सेंड पे क्लिक करोगे आपको विद इन टेन सेकेंड आपको उसका सॉल्यूशन, वीडियो सॉल्यूशन मिलेगा, ठीक है। और आप अपना डाउट तुरंत सॉल्व कर सकते हो। और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट बात है, आपको एक बार में सिर्फ एक ही डाउट सॉल्व करना है, ये नहीं कि एक साथ कई क्वेश्चन को आप सेंड कर दो, ठीक है। और आज आपके पास एक बहुत ही सुनहरा मौका है, जितने भी स्टूडेंट देख रहे हैं, अगर आज आप 10 डाउट अपने पूछते हो तो आपको Unacademy का प्लस subscription बिल्कुल फ्री में मिलेगा। तो जितने भी स्टूडेंट देख रहे हैं डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहां जाकर इसमें अपने डाउट पूछ सकते हो। और वहां पर अगर आपसे कोई भी कोड मांगता है तो आप Shubham at the rate twelve use करना, आपको बिल्कुल फ्री में सभी क्लासेस आपके ओपन हो जाएंगे।
की धारिता, ठीक है। और समांतर प्लेट संधारित्र की धारिता का, धारिता को हम कैसे बढ़ा सकते हैं उस कारणों पर भी जो है हमें डिस्कशन करना है। इसके तीन कारण हैं, तीन तरीके से हम समांतर प्लेट संधारित्र की धारिता बढ़ा सकते हैं और ये तीनों कारण कहीं अलग से निकल के नहीं आए हैं। आपके जो फार्मूला डेराइव हुआ है उसी फार्मूले से ही जो है ये तीनों कारण डिपेंड करते हैं। फार्मूले में आपको दिख जाएगा कि क्या-क्या वैल्यू हम बढ़ाएं, क्या वैल्यू घटाएं कि जो है धारिता हमारी बढ़ जाए, ठीक है। और इस चैप्टर से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, द्विध्रुव को किसी द्विध्रुव को एक समान वैद्युत क्षेत्र में थीटा कोण घुमाने में किया गया कार्य। किसी एक समान वैद्युत क्षेत्र में द्विध्रुव को थीटा कोण घुमाने में किया गया कार्य, ठीक है। ये क्वेश्चन W is equal to होता है minus P E sine theta, sine या sorry P E one minus cos theta, ऐसे ही कुछ आएगा, ठीक है। ये इसका जो है फार्मूला होगा घुमाने में किया गया कार्य। यहां तक बात क्लियर हुई। चलिए आगे देखते हैं next question, question number six है। क्वेश्चन नंबर सिक्स जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है आपके इस चैप्टर से। इस चैप्टर से एक और क्वेश्चन जो है संधारित्र में संचित ऊर्जा तीन नंबर में पूछा जा सकता है।
संधारित्र में संचित ऊर्जा आपसे तीन नंबर में पूछा जा सकता है। कितना होती है? U equal to half C V square. और यहाँ से क्वेश्चन अच्छे खासे हमने आपको बताया था कि ऊर्जा में कमी, ठीक है, दो संधारित्रों को आपस में जोड़ने पर ऊर्जा में कमी और उनका उभयनिष्ठ विभव, इसको भी एक बार हल्के से देख लीजिएगा, उसे खास इंपॉर्टेंट नहीं है लेकिन फिर भी जो है थोड़ा सा देख लीजिएगा क्योंकि मैथमेटिकल है, इस पर जो है क्वेश्चन आपको मिल सकते हैं। चलिए आगे देखिए चैप्टर नंबर थर्ड, विद्युत धारा वाले चैप्टर से। तो विद्युत धारा वाले चैप्टर से सबसे पहला क्वेश्चन तो आप लोग तीन नंबर के लिए नोट कर लीजिए कि धारा तथा अनुगमन वेग में संबंध, ठीक है, धारा व अनुगमन वेग में संबंध सबसे पहला क्वेश्चन आप यही नोट कर लीजिए। और उसके बाद अनुगमन वेग के आधार पर ओम के नियम को सत्यापित कीजिए, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन क्या है? धारा तथा अनुगमन वेग में संबंध लिखिए। अब इसको लिख मत देना, लिखिए का मतलब है इसको डेराइव करना है, ये मत लिख देना आई बराबर N E A V D, ऐसा मत कर देना, नहीं तो एक नंबर मिलेगा, इससे ज़्यादा नहीं मिलेगा, या आधा नंबर भी मिल सकता है। अगला है अनुगमन वेग के आधार पर ओम के नियम को सत्यापित कीजिए। धारा तथा अनुगमन वेग के आधार पर ओम के नियम को सत्यापित कीजिए। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर नाइन है, किरचॉफ का नियम। किरचॉफ का नियम, ठीक है। और इसके बाद अगर किरचॉफ का नियम आपने पढ़ लिया तो इससे रिलेटेड आपके तीन टॉपिक तैयार होने वाले हैं। किरचॉफ का नियम अगर आपने अच्छे से समझ लिया तो व्हीट स्टोन सेतु में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाला है। व्हीट स्टोन सेतु में कोई समस्या नहीं होने वाली और ना कोई समस्या आपको विभव मापी में होने वाली है, ठीक है। विभव मापी में भी कोई समस्या नहीं होने वाली है और ना ही मीटर सेतु में, तो किसी में भी कोई समस्या नहीं होगी अगर आप किरचॉफ का नियम अच्छे से समझ लिए हैं और उसको अप्लाई करना सीख गए हो। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर टेन, अब इस चैप्टर से धारा तथा अनुगमन वेग में क्या संबंध है, ये तो हमने लिख दिया ना। हाँ, धारा घनत्व से आप क्या समझते हैं, दो नंबर में क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो सबको पता है धारा घनत्व जे बराबर क्या होता है, आई अपान ए। धारा घनत्व जे बराबर क्या होता है, आई अपान ए। तो ये तो भाई आप लोगों को याद रहेगा, तो इसको हम राइट नहीं कर रहे हैं। आगे बढ़ते हैं अगले चैप्टर, चैप्टर नंबर फोर की तरफ, ठीक है। तो चैप्टर नंबर फोर से जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका बन सकता है, चैप्टर नंबर फोर है गतिमान आवेश और चुंबकत्व। तो यहाँ से जो है सबसे पहला तो क्वेश्चन यही आपका बन सकता है कि बायो सेवर्ट का नियम, बायो सेवर्ट का नियम, ठीक है। और किसी वृत्ताकार कुंडली के कारण उसके अक्ष पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, किसी वृत्ताकार कुंडली के कारण उसके अक्ष से x दूरी पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता, ठीक है। ये क्वेश्चन जो है यह काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इस चैप्टर से बन सकता है। और देखो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, इसी चैप्टर से एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, धारावाही परिनलिका, धारावाही परिनलिका, ठीक है। अब धारावाही परिनलिका के अक्ष पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता कितनी होगी, तो एक बात आप अच्छे से फिर क्लियर कर लीजिए कि धारावाही परिनलिका के बाहर चुंबकीय क्षेत्र का मान जीरो होता है। जो कुछ भी चुंबकीय क्षेत्र होता है वो धारावाही परिनलिका के अक्ष पर ही चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता हमको मिलती है, ठीक है, बाहर जीरो होता है। और क्यों जीरो होता है, इसका कारण आपको इससे जो है स्पष्ट रूप से मिल जाएगा। और इसका कारण हमने जब ये क्वेश्चन करवाया था तो वहीं पर जो है इसके कारण का एक्सप्लेनेशन दिया था कि क्यों जो है उसके बाहर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का मान जीरो होता है और अंदर मिलता है। तो अंदर अगर हम बात करें तो कितना हो जाएगा चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता म्यू जीरो एन आई, जहां पे एन क्या है, धारावाही परिनलिका में फेरों की संख्या है और आई जो है परिनलिका में बहने वाली धारा है, ठीक है। इतनी बात समझ में आई। चलिए आगे देखिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टीन है आपके चैप्टर नंबर फाइव से। चैप्टर नंबर फाइव से एक ही क्वेश्चन जो हम बार बार आपको बोलते हैं, भूचुंबकत्व के अवयव, ठीक है। तो वो तो इतनी बार हमने बोल दिया है कि उसको लिखने की ज़रूरत ही नहीं, वो आप सबको वैसे भी याद होगा, ठीक है। भूचुंबकत्व के अवयव, नति कोण, नमन कोण और क्षैतिज तथा ऊर्ध्वाधर घटक, ठीक है। इस पर क्वेश्चन बनता है। और एक क्वेश्चन बनता है अनुचुंबकीय, प्रतिचुंबकीय और लौह चुंबकीय पदार्थों में अंतर, ठीक है। तो वो मैं लिख दे रहा हूं, अनुचुंबकीय, लौह चुंबकीय व प्रतिचुंबकीय पदार्थों में अंतर, ठीक है, इन पदार्थों में क्या अंतर है, इसको जो है आपको लिखना है। और लौह चुंबकीय पदार्थ के अंतर्गत कौन-कौन आते हैं वो सारी चीज़ें भी मैंने लिखवाई थी, कौन-कौन से पदार्थ हैं जो लौह चुंबकीय के अंतर आते हैं, अंतर्गत आते हैं, ठीक है, और कौन-कौन से अनुचुंबकीय के अंतर्गत और कौन-कौन से प्रतिचुंबकीय के अंतर्गत आते हैं। या कभी-कभी जो है आपसे ऐसे कई सारे पदार्थों के नाम दे दिया जाएगा और उसमें से पूछ लिया जाएगा इसमें से कौन सा प्रतिचुंबकीय गुण प्रदर्शित करता है, और आराम से एक नंबर या दो नंबर में पूछ लिया जाएगा, सिर्फ आपको नाम लिखना रहेगा। चलिए आगे बात करते हैं चैप्टर नंबर सिक्स की। कितने क्वेश्चन हुए थे? Thirteen, fourteen. Chapter number six की अगर हम बात करें तो चैप्टर नंबर सिक्स जो है आपका वैद्युत चुंबकीय प्रेरण है। क्या है? वैद्युत चुंबकीय प्रेरण। और इस चैप्टर से वैद्युत चुंबकीय प्रेरण से भी काफी ज्यादा अच्छे क्वेश्चन बनते हैं। और वैद्युत चुंबकीय प्रेरण से सबसे पहला तो क्वेश्चन आपका यही हो सकता है कि वैद्युत चुंबकीय प्रेरण संबंधी फैराडे का नियम लिखिए, ठीक है, फैराडे का नियम। और फैराडे ने जो है दो नियम दिया था, कितना नियम दिया था? दो। और दोनों नियम को हमें क्या करना है? एक्सप्लेन करना होगा। उसके बाद यहां से जो क्वेश्चन बन सकता है वो क्वेश्चन है, अ, लेंज का नियम। लेंज, क्या लेंज का नियम ऊर्जा संरक्षण के सिद्धांत पर कार्य करता है या ऊर्जा संरक्षण के सिद्धांत पर आधारित है कि नहीं है? ये क्वेश्चन यहाँ से बन सकता है, लेकिन इस क्वेश्चन को, ये क्वेश्चन पूरी तरीके से बिल्कुल थ्योरेटिकल है, ठीक है, यानी जो आप एक्सपेरिमेंट करेंगे फैराडे के, उसी एक्सपेरिमेंट के आधार पर उसके लेंज के नियम की भी एक्सप्लेनेशन आप कर सकते हैं, ठीक है। अगर उसको आप हल्के से एक बार पढ़ लेंगे तो उसमें बहुत ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं, उल-, उसको जो है हल्के से आप लोग एक बार देख लीजिएगा और वो क्वेश्चन आप कर जाएंगे अगर बोर्ड एग्जाम में पूछा जाएगा लेंज का नियम तो। वैसे लेंज का नियम यहाँ पे हम लिख नहीं रहे हैं, ठीक है। और आगे अगर देखें तो स्वप्रेरण यानी प्रेरण क्या है, वैद्युत चुंबकीय प्रेरण क्या है, ठीक है, इस घटना को उदाहरण देकर समझाइए। वैद्युत चुंबकीय प्रेरण क्या होता है, इस घटना को, इस घटना के प्रकारों का विस्तृत वर्णन कीजिए।
अब जरा देखिए इस क्वेश्चन को ध्यान से। वैद्युत चुंबकीय प्रेरण क्या होता है? तो यानी पहले तो आप वैद्युत चुंबकीय प्रेरण के डेफिनेशन लिखेंगे। वैद्युत चुंबकीय प्रेरण होते कितने टाइप के हैं? वैद्युत चुंबकीय प्रेरण दो टाइप के होते हैं, एक स्वप्रेरण दूसरा अन्योन्य प्रेरण, ठीक है। उसके बाद आपको निकालना पड़ेगा स्वप्रेरण गुणांक। अगर ये क्वेश्चन आता है कि जो हमने कहा तो ये क्वेश्चन अकेले जो है मान चलो पाँच नंबर से कम नहीं होगा, उससे ज़्यादा में ही पूछ लिया जाएगा, लेकिन अगर पाँच नंबर में क्वेश्चन पूछा जाएगा तो इसमें से प्रकारों में से किसी न किसी एक के बारे में पूछेगा, दोनों नहीं पूछेगा, क्योंकि अगर दोनों पूछेगा तो बहुत लंबा हो जाएगा, ठीक है। चाहे आपसे अन्योन्य प्रेरण गुणांक या फिर या इसमें क्वेश्चन ये जोड़ सकता है कि वैद्युत चुंबकीय प्रेरण क्या होता है, ठीक है। दो समतल कुंडलियों के बीच अन्योन्य प्रेरण गुणांक का सूत्र ज्ञात कीजिए, ठीक है, तो वो इसी क्वेश्चन के अंतर्गत आ जाएगा। या वैद्युत चुंबकीय प्रेरण क्या होता है, किसी वृत्ताकार कुंडली के कारण जो है स्वप्रेरण गुणांक निकालिए या स्वप्रेरण गुणांक कोई भी समतल कुंडली दे दिए उसका स्वप्रेरण गुणांक आपसे पूछ लिया जाए, ठीक है। तो यहाँ से जो है क्वेश्चन बन सकता है और ये कंफर्म है कि इस टॉपिक से क्वेश्चन बोर्ड एग्जाम में आना ही आना है, ठीक है। वो सातों सेट में से ये भी हो सकता है कि तीन चार सेट में कोई ये क्वेश्चन कॉमन मिल जाए, या ऐसा भी हो सकता है अगर कम से कम आएगा तो कम से कम तीन सेट में ये क्वेश्चन तो आना ही आना है। इस क्वेश्चन पर जो है आप ज़्यादा फोकस कीजिएगा, इस क्वेश्चन को पूरा अच्छे तरीके से लांग में तैयार कीजिएगा, यानी पूरे फुल एक्सप्लेनेशन के साथ। चलिए, ये तो हो गई चैप्टर नंबर सिक्स की बात। अब हम बात करते हैं चैप्टर नंबर सेवन की। तो चैप्टर नंबर सेवन से जो अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है चैप्टर नंबर सेवन का, चैप्टर नंबर सेवन है क्या? प्रत्यावर्ती धारा। और प्रत्यावर्ती धारा में हमने आपको पढ़ाया क्या क्या है? एल परिपथ, सी परिपथ और आर परिपथ। अलग अलग इन तीनों परिपथों को हमने पढ़ा रखा है और उसके बाद फिर इन तीनों को एक साथ कंबाइन पढ़ाया हुआ है, ठीक है। तो इन सबको अलग अलग, चाहे अगर आप चाहते हैं अलग अलग पढ़ के फिर एक साथ समझना, वैसे हम अलग अलग पढ़ने से बेटर है कि आप सीधे कंबाइन रूप में एलसीआर पढ़ो और उसमें जो रेजोनेंस की कंडीशन है, अनुनादी स्थिति वाला, उस पर ज़्यादा फोकस करो, ठीक है। अनुनादी, अनुनादी आवृत्ति कैसे निकालते हैं, अनुनादी कंडीशन क्या है, इस पर आप फोकस थोड़ा सा ज़्यादा करिए चैप्टर नंबर सेवन के इस क्वेश्चन पर, ठीक है। और इसके बाद आपका एक और इसी में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ट्रांसफार्मर, ट्रांसफार्मर। और आप अनसॉल्व पेपर उठा के या कहीं अगर आपको प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर ही मिल जाए तो आप देखिए ट्रांसफार्मर से या तो ट्रांसफार्मर का एक्सप्लेनेशन पूछा है या तो इस पर Numerical पूछा है।
ठीक है, तो ट्रांसफार्मर जो है इस चैप्टर का काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको हमें मिस नहीं करना है, ना तो इसके Numerical को छोड़ना है ट्रांसफार्मर के और ना ही इसकी पूरी वर्किंग को। ठीक है, चलिए आगे आते हैं चैप्टर नंबर एट की तरफ। Chapter number eight, chapter number eight से जो आपका क्वेश्चन है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है चैप्टर नंबर एट, जैसा कि है वैद्युत चुंबकीय तरंगों के बारे में। ठीक है, तो वैद्युत चुंबकीय तरंगे होती क्या हैं, ठीक, वैद्युत चुंबकीय तरंगे होती क्या है और साथ ही साथ वैद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम। ठीक है, विस्थापन धारा, इस पर हमें ज़्यादा जोर देना है नहीं विस्थापन धारा के बारे में, ठीक है, क्योंकि विस्थापन धारा से कुछ खास मतलब नहीं है। विस्थापन धारा पे हाँ, लेकिन विस्थापन धारा पे Numerical हो सकता है जो है पूछ लिया जाए। तो क्वेश्चन नोट कीजिए इस चैप्टर के, वैद्युत चुंबकीय तरंगे किसे कहते हैं, किसे कहते हैं, ठीक है, और इसमें वैद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम, वैद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम, इसको जो है आप अच्छे से तैयार कर लेना। आगे बढ़ते हैं अगले चैप्टर यानी पार्ट टू। ये तो हो गया पार्ट वन के, ठीक है, पार्ट वन के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो गए। अब देखिए Physics पार्ट टू यानी चैप्टर नंबर नाइन, किरण प्रकाश की। तो प्रकाश की आप अच्छे से थोड़ा सा पढ़िए, और इस अभी रिसेंट में ही प्रकाशिकी का फाइनल शॉर्ट भी आपका कंप्लीट हुआ, यानी पूरी प्रकाशिकी आपकी कंप्लीट हो गई, तरंग प्रकाशिकी और किरण प्रकाशिकी दोनों प्रकाशिकी जो है आपकी कंप्लीट हो गई। तो इससे प्रकाशिकी के क्वेश्चन देखिए भाई, सबसे पहले हम बात करते हैं चैप्टर नंबर नाइन से क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर नाइनटीन जो है मेरा वो ये है कि गोलीय पृष्ठ के द्वारा अपवर्तन का सूत्र ज्ञात कीजिए, ठीक है, गोलीय पृष्ठ के द्वारा अपवर्तन का सूत्र ज्ञात कीजिए, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और उसी से रिलेटेड अगर आप गोलीय पृष्ठ के द्वारा अपवर्तन का सूत्र निकाल लिए तो लेंस मेकर फार्मूला आप आसानी से डिराइव कर सकते हैं, ठीक है। तो लेंस मेकर फार्मूला आप आसानी से डिराइव कर सकते हैं, उसमें कुछ भी नहीं है। गोलीय पृष्ठ के लिए अपवर्तन का सूत्र, या इसी को यूज करते हुए ऐसे पूछ लिया जाता है one upon F equal to proof कीजिए, N minus one into one by R one minus one by R two, ठीक है। ये क्या है भाई आपका, ये जो है आपका लेंस मेकर फार्मूला है, या इसकी जगह पे ऐसा भी लिखा मिल सकता है one by B minus one by U, ठीक है। तो कोई समस्या वाली बात नहीं है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अगर ये आप समझ गए तो ये आप आसानी से समझ जाएंगे, ठीक है। क्योंकि अगर हम लेंस की बात करें तो इसमें दो, अगर आपने ये पढ़ा हुआ गोलीय पृष्ठ, तो एक ये गोलीय पृष्ठ मान लो और उसके बाद दूसरा ये गोलीय पृष्ठ मान लो। पहले पृष्ठ के लिए अपवर्तन का सूत्र लिख लो और दूसरे पृष्ठ के लिए अपवर्तन का सूत्र लिख लो, उसके बाद दोनों को उठा के जोड़ दो, ठीक है, ये आंसर आ जाएगा। हम्म, अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, प्रिज्म का अपवर्तनांक mu equal to N sine A plus delta M by two upon sine A by two, ठीक है। प्रिज्म का अपवर्तनांक ज्ञात कीजिए। सूक्ष्मदर्शी तथा दूरदर्शी, अगला क्वेश्चन है सूक्ष्मदर्शी तथा दूरदर्शी की आवर्धन क्षमता ज्ञात कीजिए। सूक्ष्मदर्शी तथा दूरदर्शी की आवर्धन क्षमता ज्ञात कीजिए। और इसका एक अलग से, केवल एक अलग से ही इसका आपको वीडियो मिल जाएगा, ठीक है। ऑप्टिक्स में, प्रकाशिकी में इसका मैंने एक अलग से वीडियो बनाया जिसमें केवल सूक्ष्मदर्शी और दूरदर्शी को ही मैंने डिस्कस किया, उसमें और कोई एक्स्ट्रा टॉपिक नहीं है, ठीक है। तो अगर आप चाहते हैं तो इसको एक ही वीडियो से आप अच्छे से कंप्लीट कर सकते हैं। ये आपके छत्तीस से पैंतीस से चालीस मिनट का वीडियो है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, आ जाइए अगले चैप्टर से, तरंग प्रकाशिकी से। और तरंग प्रकाशिकी में क्या इंपॉर्टेंट है, हाइगेंस के द्वितीयक तरंगिकाओं का सिद्धांत लिखिए और इसकी कमियों का उल्लेख कीजिए। पहला क्वेश्चन, हाइगेंस के द्वितीयक तरंगिकाओं का सिद्धांत लिखिए व इसके या इनके कमियों का उल्लेख कीजिए, ठीक। अगला क्वेश्चन है, हाइगेंस के द्वितीयक तरंगिकाओं के सिद्धांत के आधार पर व्यतिकरण या विवर्तन की घटना को समझाइए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, व्यतिकरण व विवर्तन, व्यतिकरण व विवर्तन। व्यतिकरण में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपका यंग का प्रयोग है और व्यतिकरण की खुद घटना, ठीक है, व्यतिकरण की तीव्रता निकालना, परिणामी तीव्रता यानी आई मैक्स और आई मिनिमम का रेशियो, ठीक है। विवर्तन में एक ही आपका टॉपिक है और वो है एकल झिर्री द्वारा या पतले झिर्री द्वारा प्रकाश के विवर्तन के प्रारूप की व्याख्या और उसमें भी ज्यामितीय प्रारूप की व्याख्या, जो कि अभी रिसेंट में, ठीक है, अभी रिसेंट में ये कंप्लीट हुआ, अभी रिसेंट में ये कंप्लीट हुआ। आई होप ये आपको अच्छे से तैयार भी होगा। आ जाइए अगले चैप्टर की तरफ, चैप्टर नंबर 11 परमाणु की तरफ, ठीक है। चैप्टर नंबर 11 आपका क्या है, परमाणु नहीं, प्रकाश की द्वितीय प्रकृति है, ठीक है। तो 11 से जो क्वेश्चन आपका बनेगा 24, ठीक है, वो है चैप्टर नंबर 11 प्रकाश की प्रकाश वैद्युत उत्सर्जन, ठीक है, प्रकाश वैद्युत उत्सर्जन की घटना समझाइए, ठीक है। या यहां से क्वेश्चन बन सकता है आइंस्टीन का ऊर्जा समीकरण, ठीक है, आइंस्टीन का ऊर्जा समीकरण। और इसका कोई पीडीएफ ऊडीएफ नहीं है, ये पीडीएफ मत मांगना, पहले ही मैं बता दे रहा हूँ, इसका कोई पीडीएफ नहीं है। क्वेश्चन मैं अपने मन से दे रहा हूँ, ठीक है, कहीं पीडीएफ ऊडीएफ इसका नहीं है, पीडीएफ मत मांगना, क्वेश्चन नोट कर लो। अगला है, अगले चैप्टर से परमाणु और नाभिक से। तो अगर हम परमाणु की बात करें तो परमाणु में आपका क्या इंपॉर्टेंट हो सकता है, एक सेकंड में सोच के बताता हूँ थोड़ा सा। तो देखिए भाई, चैप्टर नंबर 11 परमाणु से जो क्वेश्चन बन सकता है, सबसे पहला क्वेश्चन तो बन सकता है वो रदरफोर्ड का परमाणु मॉडल, ठीक है, रदरफोर्ड का परमाणु मॉडल। और दूसरा जो क्वेश्चन, और रदरफोर्ड का परमाणु मॉडल आप काफ़ी पहले से ही जानते हैं, तो उसमें बहुत ज़्यादा उसको अगर आप एक बार हल्के से देखेंगे भी तो वो आपको याद आ, याद आ जाएगा और याद भी हो जाएगा। और दूसरा जो क्वेश्चन है हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम, ठीक है, हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम, ये क्वेश्चन जो है इंपॉर्टेंट है चैप्टर नंबर 11 से। और इसके साथ साथ अथवा में पूछ लिया जा सकता है रदरफोर्ड का परमाणु मॉडल, ठीक है। चैप्टर नंबर 12 यानी कि नाभिक थर्टीन, नाभिक की अगर हम बात करें, चैप्टर नंबर 13 नाभिक की हम बात करें तो नाभिक से जो आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है, जैसे कि सबसे पहले हमने आपको बताया था कि प्रतिन्यूक्लियन बंधन ऊर्जा, लेकिन बंधन ऊर्जा प्रतिन्यूक्लियन जो बंधन ऊर्जा है वो आउट ऑफ Syllabus, 30% के रिड्यूस Syllabus में वो बह गया, ठीक है। बचा क्या है? नाभिकीय ऊर्जा। अब नाभिकीय ऊर्जा आपकी दो प्रकार की होती है, एक नाभिक के विखंडन से हमको मिलती है और दूसरा नाभिक के संलयन से मिलती है, ठीक है। तो नाभिकीय ऊर्जा हमें ले दे के तैयार करना है और वो भी अच्छे से। नाभिकीय ऊर्जा, ठीक है, ये आपका चैप्टर नंबर 12 से इंपॉर्टेंट टॉपिक है, नाभिकीय ऊर्जा। आ जाओ, सॉरी 13 था, आ जाओ लास्ट चैप्टर अर्धचालक इलेक्ट्रॉनिकी पर। तो अर्धचालक इलेक्ट्रॉनिकी की अगर हम बात करें तो सबसे पहले तो आपका पीएन संधि डायोड, पीएन संधि डायोड। अब अगर पीएन संधि डायोड की हम बात करें तो पीएन संधि डायोड क्या होता है, सिर्फ यही बात खत्म नहीं होती। पीएन संधि डायोड के तीन यूजेज हैं। सबसे पहला अर्ध तरंग दृष्टकारी और दूसरा पूर्ण तरंग दृष्टकारी और तीसरा जो है सौर सेल में, ठीक है, या सौर ऊर्जा की आप बात कर सकते हैं। पीएन संधि डायोड का अर्ध तरंग दृष्टकारी में यूज होता है, कहां? अर्ध, पूर्ण, ठीक है, और तीसरा जो होता है वो सौर ऊर्जा के रूप में। तो पीएन संधि डायोड हो गया। और उसके बाद हमको ये लग रहा था कि ट्रांजिस्टर जो है आपके चैप्टर Syllabus से हटा दिया गया, लेकिन ट्रांजिस्टर है, ठीक है। जिनर डायोड वाला कॉन्सेप्ट हटा है, जिनर डायोड और उसके जिनर डायोड के यूज से जितने भी उपकरण बनते थे या जितने भी अर्धचालक डिवाइसेस बनती थी वो सारी चीजें हटाई गई हैं, ठीक है। तो ट्रांजिस्टर भी आप देख लीजिएगा, हालांकि अभी हम पढ़ाएंगे आपको ट्रांजिस्टर, ट्रांजिस्टर, ठीक है। तो ट्रांजिस्टर का जो एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है वो मैं करवा दूंगा, तो इसके लिए आप टेंशन मत लो, ठीक है। ट्रांजिस्टर वाला का मैं करवा दूंगा, इसके लिए आप बिल्कुल भी फ्री रहो, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। और ये सारे क्वेश्चन का सोल्यूशन जो है आपको कहीं नहीं, सिर्फ और सिर्फ फाइनल शॉट का वीडियो अगर आप देखते हैं शुरू से आ रहे हैं और अगर आप फाइनल शॉट की कोई वीडियो मिस नहीं किए हैं तो सारे क्वेश्चन के सोल्यूशन जो है आपको वहाँ पे मिल जाएंगे, ठीक है। तो सारे क्वेश्चन के सोल्यूशन, जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम में आने वाले हैं, सारे क्वेश्चन आपको फाइनल शॉट में मिल जाएंगे, ठीक है। और उसके बाद जो बात बच रही है Numerical की, तो Numerical के लिए हमने कल ही एक वीडियो बनाया था कि Numerical को कैसे करना है और कितने Numerical हम आपको करवाने वाले हैं, ठीक है। और अगर उस वीडियो को आपने नहीं देखा तो नीचे आ, कल ही का वीडियो है, प्लेलिस्ट में पड़ा होगा, आप उसको जाके देख सकते हैं, ठीक है। Numerical को कैसे करना है कि Numerical के कितने क्वेश्चन हम आपको करवाने वाले हैं या Numerical के बारे में हमारी क्या स्ट्रेटजी है, क्या प्लान है, वो सारी चीज़ें जो है कल के वीडियो में मैंने डिस्कस किया हुआ है, ठीक है। या कैसे Numerical को हम स्टार्ट करें, कहाँ कहाँ से लिखना स्टार्ट करें, ठीक है, सारी चीज़ें कल के वीडियो में मैंने डिटेल में Numerical के बारे में बताया है, तो अगर आपने नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में पड़ा होगा, जाके देख लो। ठीक है, और कोई समस्या कोई परेशानी हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो। और I hope आप सभी को वीडियो पसंद आई होगी, तो वीडियो पसंद आई हो तो सभी लोग वीडियो को लाइक कीजिए और साथ ही साथ कमेंट करके बताइएगा। कल तो आप लोगों ने मैक्सिमम लोगों ने कमेंट करके बताया ही है कि Numerical की जो ईयरली यानी हर एक साल के Numerical की डिस्कस करने की बात हमने किया है, वो आप लोगों ने मैक्सिमम बच्चों ने कमेंट किया है कि सर दो वीडियो में। ठीक है, मुझे भी लग रहा है कि दो ही वीडियो में करें, जिससे जो है थोड़ा आपको भी आसानी समझने में हो जाएगी और वीडियो का लेंथ भी जो है छोटा ही रहेगा, तो उसे अपलोड करने में भी आसानी रहेगी। ठीक है, तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। और अगर कोई सजेशन या और कोई भी आपको प्रॉब्लम होगी या कोई समस्या अगर है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। और साथ ही साथ ये ज़रूर कमेंट करके बताना कि वीडियो आपको कैसी लगी। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा।